हेलो एवरिवान, वेलकम बैक टू माई चैनल, दोस्तों सभी परमानिन्ट फ्लावरिंग प्लान की कटिंग, प्रूनिंग, रिपोर्टिंग हो चुकी और सबकी नई ग्रोथ स्टार्ट हो गई है, नई नई पतियां निकल के आ रही है, कुछ जो पौधे थे अभी एक दो प तो मैंने जितने पौधों की कटिंग की थी, सब अच्छे से चल रहे हैं, सबकी नई ग्रोथ स्टार्ट हो गई है, तो आपने भी कर ली होगी, और अगर नहीं किया है, तो आप अभी कर लें, अपने सभी पौधों की प्रूनिंग, ये बहुत ही अच्छा टाइम है, नई से जादा कलियां बनेंगी, जादा से जादा फूल आएंगे पौधे में, और अगर किसी भी प्रकार की समस्या पौधे में होगी, तो सभी प्रकार की समस्या इस काम को करने से खतम होगा, बहुत ही जरूरी काम है, अपने सभी प्लांट्स पे इस काम को करना बहुत ही आव एक लीटर साधा पानी भर लिया है अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक चमच एपसम साल्ट तो एपसम साल्ट के बहुत ही सारे फायदे हैं ये पौधे की ग्रोथ को बहुत ही तेज करता है फास्ट करता है एक चमच मैं डाल रही हूँ यहाँ पे हल्दी पावडर ये बहुत पूदी पाउडर एक फंजी साइट का काम करता है, किसी भी प्रकार की फंगस होगी बैक्टिरिया सब खतम करेगा नीम उयल एक पहतरीन कीट ना सक है आपके पौदे पे किसी भी प्रकार का कीडा जैसे गुड़ल वगएरा पे तो चीटियां लग जाती है मिली बक्स लग जाते हैं तो ये सब को खतम करेगा तो कटिंग प्रूनिंग के बाद ये काम करना बहुत ही जरूरी है आप अपने सभी पौदों पे जितने भी फ्लावरिंग प्लांट पे तो बहुत ही आवस्यक है उन पे ये काम करना बहुत ही आवस्यक है तो इस्प्रे बॉटल में भरके इस तरह से अपने सभी पौदों पे इसका इस्प्रे कर लेना है एक बात का आपको ध्यान देना है कि ये इस्प्रे आप सुबह या साम के टाइम करें धूप निकलने से पहले सुबह के टाइम करें छे से साथ बज़े तक या फिर साम को करें चार बज़े के करीब धूप में इस काम को नहीं करना है इस बात का आप ध्यान रखिएगा तो बस इस तरह से स्प्रे कर देना और गुड़हल के प्लांट में तो बहुत ही अच्छे से पूरा नहला देना है इस लिक्विट से पौधे को क्यूंकि गुड़हल में बहुत जादा मिली बग्स, चीटियां, कीड़े बहुत ही जल्दी लग जाते हैं और जब पौधा कटिंग प्रूनिंग हुई रहती है तो फंगस वगेरा कीड़े लगने के चांस जादा रहते हैं तो इसका इस पौधे को बहुत ही हेल्दी रखेगा और नई ग्रोथ लाने में इसको मदद करेगा नई ग्रोथ को फास्ट करेगा तो आप अपने सभी पौधों पे इसका इस्प्रे जरूर करें गुडहल, अप्राजिता, रातरानी, डबल चांदनी जो भी पौधे हैं आपके पास जिनकी भी आपने कटिंग प्रूनिंग की है वैसे आप इसका इस्प्रे अपने सभी पउदों पे कर सकते हैं इंडिोर प्लांट में भी इसका इस्प्रे कर सकते हैं जो भी सब्रमचा है सबकी tow को यह तीज करेगा सब में five लेकिन फूदों वाले पौदे के लिए अभी इस time जादा फूल आएंगे जादा से जादा कलियां बनेंगी तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा और अच्छा लगा हो तो लाइक से और मेरे चैनल को प्लीज प्लीज सब्सक्राइब करिएगा थैंक्स फॉर वाचिंग